नमस्कार दोस्तों मैं गेरदारी आपका स्वागत करता हूं इस्टार एड्यूकेशन यूटूब चैनल में तो दोस्तों आज की हम वीडियो के अंदर टॉप क्यूशन की बात करेंगे जो आपके रेल्वी एंटी पीसी का जो वहारा क्रेस कोस्ट चल रहा जिसके अंदर रे यूशन का उत्तर कमेंट बाक्स में करें इसमें दे रहता है कि अक्सरों को पोटी करना एकसर छॉआ के सांदे रहा 앞 की वह को कैसे करेंगे अब बी के बादमें ले इसका च्टीर यहां पर आप देखेंगे इसके बादमें C के बाद में d और D के बाद में E E के बाद में F तो इसका right answer है इसका जो right correct answer है हुआ पुझाएगा D, D और E, ये एक option के अंदर है जो option नमर आपका एक है इस person का जो right answer है अगला question देखिए दो number questions यहां पर आप देखेंगे जो दो number questions आपके लिए क्या है दो के बाद में 4, 4 के बाद में 7, 7 के बाद में 11 और 11 के बाद में यहां के आएगा सबसे पहले यहां पर आप देखेंगे दोस्तों दो और चार के बीच में कितने का अंतर है दो का फिर तीन का अंतर है फिर कितने का अंतर है तीन का अंतर है उसके बाद में फिर कितने का अंतर है चार का अंतर है उसके बाद में कितने का अंतर है पांच का तो दोस्तों 11 प्लस 5 कितने हो रहे 16 तो इसमें जो राइट आंसर ये तो आपका ये कैंसिल हो गया और ये कैंसिल हो गया अब दोस्तों अगला जो किस परकार से कहरा 44 काम सॉलूशन करते हैं देखिए दोस्तों 15 और 47 सबसे पहले हम बात करेंगे 15 इंटू 3 45 बराबर 45 उसके बाद में मैं प्लस 2 करूँगा उसके बाद में 47 इंटू अगर में 3 करता हूँ तो देखिए 7 तरी 21 संसल की 2 और 4 तरी 12 और 13 कितने हो रहे हैं तो यहां पर 131 हो रहे हैं उसके बाद में अगर यह सम्झा this Is इसाधे इसमा आपकी जो पिर हम साध का score करेंगे और मैनिस उसके बाद में 2 करने वाले हैं तो वैसे आगे बढ़ेंगे तो दो सम्झा हम यहाँ से 11 का स्कॉर करेंगे और माइनस 3 करेंगे उसके बाद में दोस्तों यहां पर आप देखेंगे 16 का स्कॉर करेंगे और माइनस 4 आपका करेंगे वाले है तो दोस्तों देखें यहां पर 252 252 में से अगर हम 4 लेस कर लेते हैं तो आपका कितना हो जाता है 122,116 का स्कोर 256 होता कितना होता दो स्दौशपण माइनस 4 करेंगे तो हमारे पास में 252 इसका जो राइट अंसर क्या है 252 आपका राइट अंसर है टो इस पर्सnent का राइट अंसर क्या है 292 आपका राइट अनसर है next number जो questions नमर हम्रा 3 यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तो इसके अंदर क्या बता रहा है? B और E के बीच में कितने का अंदर है? दोस्तो B के बाद में C और C के बाद में D तो यहाँ पर D उसके बाद देखेंगे E के बाद देखेंगे यहाँ पर F G एच और उसके बाद में आई तो जो आगे वाले सेंग्या होगी तो देखिए आई के बाद में जे के ल एम और यहां पर क्या आएगा एन आपका रहे तो अब इसमें सभी में M है अब जो दोसरा चुछ इसके अंदर रिजिनिंग चल रही है देखिए दो के बाद में तीन औ जो चार के बाद में 5 तो यांपर क्या आएगा बाद आज़ेगा अब द्हिए यहां पर डी यह एक छार का अंतर फिर 4 और 13 जा आर्ठ आन्ट और पांच आठ और पांच तेरा तो अब जो आगे वाला क्या आएगा तो यहां पर चार पांच और छे तो दोस्तों यहां पर M13 पे हो प्लस चे करेंगे तो मेरे पास में 19 आएगा क्या आएगा मेरे पास में 19 चला जाएगा तो दोस्तों इस परसन का जो तो राइट आंसर क्या होगा बहुत अच्छा क्यूसन से इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका N5S क्या जाएगा N5S आपका राइट आंसर है तो इसका राइट आंसर क्या जाएगा option number आपका C of right answer option number C आपका correct answer है next question questions number 4 देखेंगे कैची का मतलब कपड़ा है वही खाली जगर आगे क्या आएगा कैची का मतलब कपड़ा है तो दोस्तों कुलाड़ी का मतलब क्या होगा कुलाड़ी काड़ना लगड़ी काड़ना तो इसका right answer क्या है option number B आपका right answer है अगला क्यूस्तों आपके सामने दे रहे हैं दोस्तों बहुत अच्छा क्यूस्तों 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 क् काट काट के आप इस प्रस्टों का उत्तर सॉलुशन कर सकते हैं अगला कुशन देखिए दूस्तों अगला कुशन क्या कह रहा है एक तरफ आपके सामने कोड दे रखें दूसरी तरफ यह आपका कोड का जो चिन क्या है सबसे पहले देखेंगे यू यह उल्टा यू है तो य यहां पर आपका यह उप्सन कड गया है उसके बाद देखेंगे यह बराबर का निसा ने तो बराबर का मतलब होता है और तो दूस्तों यह भी आपका कड गया यह भी आपका अगड़ गया पीचे जो इसके अंदर उत्तर भचे ऑप्च आपसन नंबर तीन आपका राइट answer है तो दोस्तों इसमें option number 3 आपका बिल्कुल right answer है अगला question से कि वे नारेक से समंदी तो कोलेजों के चात्र और गायक और निर्थकों के बीच में सही समंदी क्या है दोस्तों मैं सबसे पहले बता हूँगा ही कोलेज के अंदर चात्र रहते हैं क्या रहते हैं कोलेज के अंदर चात्र और दोस्तों चात्र मैंसे कुछ तो क्या करते हैं दोस्तों गाने का कारिय करते हैं क्या करते हैं गायक के रूप में हैं और दोस्तों कुछ ऐसे भी मेरे फ्रेंड्स हैं जो गाते हैँ और नेतिक já करते तो यहां पर गाना और नेतिका करेऊगा तो यह चारों अलग लगे तो इसका यहां पर आजाएगा नेतिक क्या आजाएगा आपका नेतिक को जाएगा क्या You almost cure यह किसके अंदर है यह option number आपका सी right answer है अगला थोड़ा सा डिफिकल क्यूसन से लेकिन इस प्रसंद का solution आपको करना है दोस्तों चली क्यूसन करते हैं माया ने बताया वैसाली के पीता दोस्तों यह जो वैसाली है यहाँ पर जो आपकी वैसाली है वैसाली के जो पीता है यह विनायक यहां क्या आएगा विनायक मेरे ससूर है कौन है माया कहती तो दोस्तों यहां माया है माया एक परकार की लड़की है उसका पती है पती का जो वैसाली से संबंद होगा तब ही उनका ससूर होगा यहां हम मान सकते हैं कि यहां पर वैसाली हो सकता है क्या हो सकता है वै वैसाली हो सकता है तो यह भी आपको अभी confirm नहीं है लेकिन यह खुद है यह इसका भाई है तो इसका माया का क्या हो गए ससूर हो गया मेरे ससूर विश्वनात के एक मात्र पुत्र है मेरे ससूर विश्वनात का एक मात्र पुत्र तो यहां विनाएक मेरे तो दोस्तों यहां पर बहुत important है वेसाली के पिता भी वेसाली मैला है उनके पिता विनाएक और इनके जो यहां पर किया होगा यह खुद स्वयं क्या हुजए कहाँ व्िस्वनात किया शुयंकर शुनात प्त्र है तो रूपा जो वेसाली की बेहन है रूपा जो कौन है वहसाले की कौन है बेन हैं यहां पर रूप आजाएगी विश्वनात के साथ में किस परकार से सम्मन्द है तो दुस्तों इस परसंड का जो राइट आंसर है तो दोस्तों यहां पर देखें के बहुत important questions आपके सामने दे रखे हैं तो दोस्तों इस परसंद का सब्सक्राइब आपको ध्यार में करना और इस परसंद का comment उत्तर के रूपे देना है अगला questions यहाँ पर आप देखेंगे friends कि जो खारी यहाँ पर देखें आपके सामने अलफाबेटिक questions पूचे गए नमरीकल questions पूचे गए इस नमरीकल questions को आपको ज्यार में रखना है अब इसमें सबसे पहले किन किन के जोड़े बनेगी सबसे पहले से काउंट करेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा चुदा पंदरा सोला स सबसे पहले 20 बनेगी तो पांच पांच जोड़ लिजी तो देख लिजी यहां पर पांच पांच उसके बाद देख लिए पांच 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 जोड़ लिजी तो यहां पर आप देखें तीन दो पांच उसके बाद में तीन और यहां पर देखें के पांच होगे उसके ब A है यहां पर B है यहां पर B है यहां पर B है तो दोस्तों सबसे पहले यहां क्या आएगा A आएगा क्या आएगा A आएगा उसके बाद में देखिए A की बाद में B है तो यहां पर B आएगा तो यहां पर B क्या आएगा उसके बाद में यहां पर देखेंगे दोस्तों तो यहां पर भी क्या आएगा यहां पर भी आएगा यहां पर भी आएगा यहां पर भी आएगा इसके बाद में यहां सी आएगा फिर यहां पर भी और इसके बाद में सी तो देखेंगे बी बी ए बी बी इसके बाद में सी बी और सी यह जो आ सबसे प्लस्ट में किया है स है तो इसका राइट डंसर क्या है ऑसिर नाइसवर राइट आजए और आ और नंबर आपका पिया राइट आजए ऑपसर नंबर आपका बी आपका राइट यहां शयां अगला क्यों से जरूंपर देखेंगे दुस्तों के अंदर अलग बताना है इस क्यूस्टन को अलग बताना है कि इनमें से अलग क्या है क्या है अलग क्या है जल्दी से इस प्रस्टन का उत्राफ में कमेंट्स कर दीजिए दोस्तों इसका अलग क्या है तेकिए सबसे पहले इन दोनों का में अंतर ले ले लेता हूं तो आठ का अंतर है इन दोनों में अंतर ले ले लेता हूं तो यहां पर देखेंगे दोश्टों यहां पर देखेंगे तो यहां पर भी आंट का अंतर है इन दोनों की बीच में कितने का अंतर है लगबग 11 अंतर और इन दोनों की बीच में अगर हम बात करें तो किस का मद्य अंतर है तो दोस्तों यहां पर आप देखेंगे अंतर से समंधित अंतर परसर निकल रहा है तो य यहां पर आप देखेंगे 11 का होगे और यहां पर भी आप देखेंगे तो दोस्तों इस परसन के अंदर बिल्कुल जो राइट अंसर क्या होगा यह चीज़ आपको ध्यार में रखनी है इस पर्संद के अंदर उप्सननम्बर आपका सी राइट होगा अब इसके अंदर कितने कंतर नंघ इंक कितने 아सी की आंडर कंतर 10 कैंpe जिस प्रकार्ट से पर्षन परिक्सा के अंदर हमीद, देगे, अहम्द हमीद से बड़ा है, तो दोस्तों अहम्द, हमीद से बड़ा कुन है? अहम्ध हो गया है रवी, राकेश के बराबर है तो दोस्तों, यहां पर में लिख रहा हूँ रवी और इसके बाद में लिग रहा हूं राकेश दोनों क्या है बराबर है लेकिन आनन्द ससी से छोटा है तो दोस्तों आनन्द है वो ससी ससी से क्या है छोटा है ससी से छोटा कौन है आनन्द जो राकेश के बराबर है जो कौन बराबर है राकेश के बराबर है तो यहां जी गर राकेश क्या आजेगा राकेश आपका आजे क्या जेगा राकेश अल दोस्तों यहां पर आपको ध्यान में रखना है राकेश और रभी भी क्या है दोनों बराबर है क्या है बराबर है अब इसमें देखें यदि हमीद राकेश से बड़ा है तो दोस्तों राकेश से कौन हो गया हमीद हो गया तो यहां पर आपके क्या आएगा हमीद और हमीद के जैस्ट उपर क्या आएगा हमीद से बड़ा है कौन अहमद है अब दोस्तों बता हैं कि सबसे बड़ा सबसे बड़ा तो आपका अहमद हो गया सबसे बड़ा क्या हो गया अहमद हो गया और सबसे चोटा कौन हो गया तो दोस्टों सबसे चोटा हो गया रवी क्या हो गया अहमद और रवी आपका राइट आंसर है तो इस परसन का राइट आंसर आपको ध्यान में रखना है के लिए रहा है तो चलिए देक्तें अगला जो कुच्छन क्या अगला एक प्रस्थ हैके सामने alphabatic and geography समने जी का मतलब क्या यह बीटा का समद्ध है तो देखिए यहां पर सबसे पहले क्या आएगा वाई का मतलब क्या है पी का मतलब क्या है एस का मतलब क्या है और वाई का मतलब क्या है यह चीज़े आपको द्यार में रखनी है देखते हैं कैसी प्रस्टन को सॉल करते हैं सबसे पहले क्या पी आएगा तो पी का कोड क्या पी का कोड तो यहां पर सीधा option पहला कट गया अब लोगों सबसे x s का मतलब गया x का मतलब गया यह यह है तो यहां पर देखेंगे यह option number option number c आपका right answer बताने के ज़रूत नहीं सीधा option और अन्तिम y मिला लेजिए y का यह भी कट गया यह भी कट गया तो इसका option right c अगला क्यूस्ण देख लीचे एक कूट भासा के अंदर दे रखी संग्या अब इसका मतलब क्या नौ यह कट गया एक माइनस का मतलब 66 तो माइनस का मतलब 6 उसके बाद देखेंगे तीन यह तीन कट गये इसका मतलब 7 तो यह भी कट गया तो option number आपका डी right answer option number डी आपका बिल्कुल right answer है अगला क्यूस्ण देखेंगे दोस्तों अगला क्यूस्ण क्या कह रहा है बहुत अच्छा क्यूस्ण से अगला क्यूस्ण देखें जल्दी से इसे पूछा है कि तो दोस्तों इसमें सीम में इस एक अंदर सीम है तो इस दोनों के अंदर क्या क्या रहा है तो दोस्तों यहां पर देखें मेंगोज यहां पर भी मेंगोज तो देखें यहां पर मेंगोज मेंगोज का मतलब क्या होता है सीम क्या होगा सीम होगा क्या होगा सीम आपका होगा उसके बाद में देखेंगे इसके बाद देखेंगे इन दोनों इन दोनों के बीच में क्या हो रहा है टीम टीब तो इसमें देख लिए क्या हो रहा है इसमें देख लीजिए स्वीट और स्वीट इनका क्या मतलब है टी आइम क्या है टी आइम है अब उसके बाद में देख ल पहले और जो सबसे अंत में क्या क्या समद है तो इसमें देखेंगे जो तो इसी के अंदर ये जो इसी के अंदर जो जो जू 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 तो जू का मतलब भी गुड्स और जी का गुड्स तो जू का मतलब क्या होगा यह आपका एक है यह राइट आंस्वर है तो गुड का वे नरे पहुछा गया है इसमें ये पूछा है जो वैवाषी में सब्सक्राइब करें निर्द कॉर्टी कलब सद्watक्राइब कीनि बैद सफेकर समय भी खेंजी सुन्द केरा ते में देखर रोटी कलब के सदेशी कितने हैं यह चीज़ आपको त्यार में रखनी है तो बताएं जल्दी से तो दोस्तों इन्में से जो देशी और देखिए वहसाई संस्तान सिक्सर को तो इसमें जो राइट अंसर क्या होगा इसका राइट अंसर इच और यह देखिए पांच ठाव देखिए तो जो सिके तो क्लास कैसी लगी दोस्तों क्लास अच्छे लगिए लाइक कर लिजे एक बार और अपने दोस्तों को शेर जरू खरीजी बिलकुल शेर कर लीजे और अगर आपको इसकी पीडियो फाइल चाहिए तो हमारा टेलीग्राम गूरूप जॉइन कर लिजे या फिर आप हमारा कर सकते हैं तो थैंक्यू वीडियो धन्यवाद नए अपडेट में फिर मिलते हैं और क्रेश कोर्स नमारा चल रहा है इसे आप सावधानी से परचीज कर सकते हैं फिरी में